नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique और आज हम यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं Realme Buds Q2 के साथ noise airbuds pro की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रियलमी में जो है आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिलती है। तो ये जो मैट फिनिश है काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में, काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में और ओवरऑल जो है एक बहुत ही प्रीमियम लुक देता है इस प्रोडक्ट को। वहीं पे दोस्तों अगर मैं स्क्रैचेस की बात करूँ तो यहाँ पे जो है मैट फिनिशिंग में स्क्रैचेस आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रैचेस वगैरह जो है अगर आप यहाँ पे लाइट की तरफ रखते हैं इसे तो आपको स्क्रैचेस वगैरह दिख जाएंगे, बट अगर आप इसे नॉर्मली देखते हैं तो आपको स्क्रैचेस वगैरह ज़्यादातर देखने को नहीं मिलेंगे। वहीं पर अगर मैं बात करूँ noise की तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है और ग्लॉसी फिनिश के होने के कारण से जो है यहाँ पे आपको स्क्रैचेस जो है वो दिखते भी हैं और स्क्रैचेस जो है वो बहुत ही जल्दी से आ जाते हैं इसमें। तो गाइस इसका जो ग्लॉसी फिनिश है वो उतना कुछ अच्छा नहीं है क्योंकि इसमें जो है स्क्रैचेस वगैरह जल्दी से पड़ जाते हैं। वहीं पर मैं बात करूँ हिंज की तो गाइस यहाँ पे जो है रियलमी में आपको प्लास्टिक का हिंज दिया गया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्लास्टिक का हिंज है। तो इसी कारण से यहाँ पे जो है इसको काफ़ी दिनों से यूज़ करने पे जो है ये लूज हो चुका है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ noise की तो noise में जो है आपको मेटल का यहाँ पे हिंज दिया गया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे की तरफ जो है मेटल का हिंज है। तो इसमें जो है काफ़ी अच्छी ड्यूरेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी एक दो साल के लिए। आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी में, Realme Buds Q2 में आपको ब्लूटूथ 5.2 देखने को मिलता है, noise airbuds pro में आपको ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। कोडेक की बात करूँ तो यहाँ पे जो है आपको दोनों में ही AAC का कोडेक मिलता है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो है रियलमी में आपको गूगल का फास्ट पेयरिंग देखने को मिलता है, तो ये जो है काफ़ी बढ़िया बात है। ये जो है कनेक्ट हो जाता है आपके फ़ोन के साथ बहुत ही फास्ट तरीके से। जैसे आप इसके लिड को ओपन करते हैं तो ये जो है यहाँ पे आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट हो जाता है बहुत ही फास्ट तरीके से। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। वहीं पे यहाँ पे अगर noise की बात करूँ तो noise में भी जो है कनेक्टिविटी फास्ट देखने को मिलती है, हालांकि यहाँ पे जो है दो तीन सेकंड का डिले रहता है कनेक्टिविटी के मामले में अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ रियलमी के। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे साउंड क्वालिटी में। तो गाइस यहाँ पे साउंड क्वालिटी के मामले में अगर आपको यहाँ पे बेस ज़्यादा पसंद है तो आपको यहाँ पे जाना चाहिए रियलमी के साथ, क्योंकि रियलमी का जो बेस है वो ज़्यादा अच्छा है as compare to Noise. Realme में जो है आपको काफ़ी तगड़ा बूमी बेस देखने को मिलता है, ट्रेबल्स भी इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और अगर आपको गेमिंग के लिए कोई ईयरबड चाहिए इन दोनों में से तो मैं यहाँ पे रियलमी आपको सजेस्ट करना चाहूँगा। तो अगर आपको यहाँ पे बैलेंस साउंड क्वालिटी चाहिए, सारी चीज़ें एकदम बैलेंस चाहिए, ज़्यादा बेस अगर आपको नहीं चाहिए, ज़्यादा ट्रेबल्स आपको नहीं चाहिए, सारी चीज़ें एकदम बैलेंस होनी चाहिए, तब आप यहाँ पे जा सकते हैं noise के AIRBUDS PRO के साथ, क्योंकि इसमें जो है हाइज, मिड्स एंड लोज और ट्रेबल्स और बेस जो है सब कुछ यहाँ पे बैलेंस दिया गया है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है। मुझे जो है यहाँ पे बैलेंस साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो अगर आप एक ऑडियो फाइल है और अगर आपको एक बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद है तो आपको यहाँ पे जाना चाहिए noise के AIRBUDS PRO के साथ। माइक्रोफोन की बात करते हैं, रियलमी में आपको डुअल माइक्रोफोन मिलता है, वहीं पे आपको जो है noise में चार माइक्रोफोन मिलता है। तो यहाँ पे जो है noise माइक्रोफोन के मामले में आगे निकल जाता है। अब हम यहाँ पे जो है सैंपल सुन लेते हैं दोनों भी ईयरबड्स का। तो ये रहा आपके सामने दोनों भी ईयरबड्स का माइक्रोफोन सैंपल।
अभी जो आवाज़ सुने वहीं पर रिकॉर्ड हो रहा है noise air buds pro के माइक्रोफोन से और आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसे जो है आपको साउंड क्वालिटी सुनने में आ रही है। बाकी यार यहाँ पे जो है मैं आउटडोर कंडीशंस में हूँ तो यहाँ पे जो है गाड़ी वगैरह चल रही है तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है आपको और यहाँ पे आउटडोर का आवाज़ आपको कैसे सुनने में आ रहा है वो सब यहाँ पे सुन करके मुझे बता सकते हैं। तो अभी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है रियलमी के बड्स क्यू टू के माइक्रोफोन से और यहाँ पे जो है मैं आउटडोर कंडीशन में से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। यहाँ पे सुन करके जज करना कि कैसे जो है आपको मेरा साउंड क्वालिटी सुनने में आ रहा है। मेरा मास्क पहना हुआ है मैंने, तो मैं आपको मेरी आवाज़ कैसे आ रही है और बाकी सराउंडिंग में आवाज़ कैसे आ रही है वो आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं। यहाँ पे आपको Realme Buds Q2 में ANC active noise cancellation देखने को मिलता है। तो ये जो एक्टिव noise कैंसिलेशन है Realme Buds Q2 में बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे अगर थोड़ा सा ज़्यादा आवाज़ आता है तो वो ये कैंसिल आउट नहीं कर पाता है, जैसे कि आप इसे फ्लाइट में नहीं लेकर के जा सकते, या फिर अगर आपके बिल्डिंग के आजू बाजू अगर कोई गाना वगैरह बजा रहा है, जोर जोर से स्पीकर वगैरह बज रहा है, तो वो ये कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। हल्का फुल्का फैन का आवाज़, एसी का आवाज़ ये कैंसिल आउट कर पाता है, उससे ज़्यादा ये कैंसिल आउट नहीं कर पाता। वहीं पर अगर मैं noise की बात करूँ, noise में भी आपको ANC मिलता है, तो इसका भी ANC वैसा ही सेम काम करता है। नॉर्मली हल्का हवा वगैरह जो है ये कैंसिल आउट कर पाता है, हवा का आवाज़, और नॉर्मल छोटे-छोटे जो आवाज़ होते हैं वो ये कैंसिल आउट कर पाता है। इससे ज़्यादा अगर आप इससे उम्मीद करोगे तो ये यहाँ पे उतना परफॉर्म नहीं कर पाएगा। इन दोनों ही tws को आप जो है यहाँ पे फ्लाइट में कैरी करके यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि फ्लाइट का आवाज़ आपको यहाँ पे दोनों भी ईयरबड्स में सुनाई देगा। वहीं पे जो है आपको रियलमी में गेमिंग मोड देखने को मिलता है। अब गाइज यहाँ पे ये जो गेमिंग मोड है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगा है। इसके मदद से यहाँ पे मैंने जो है बहुत ही तगड़ा गेमिंग करा है रियलमी के बड्स Q2 में। गेमिंग जो है इसमें बहुत ही तगड़े तरीके से मैं कर पाता हूँ। BGMI वगैरह बहुत ही मज़ा आता है इसमें खेलने में, क्योंकि लो लेटेंसी आपको देखने को मिलती है रियलमी के बड्स Q2 में। बहुत ही तगड़ी तरीके से गेमिंग वगैरह हो जाती है। वहीं पे noise में जो है आपको कोई भी तरीके का गेमिंग मोड नहीं मिलता है, तो यहाँ पे जो noise का airbuds pro है ये बिल्कुल भी गेमिंग के लिए नहीं है। वहीं पे जो है दोनों में भी आपको IPX की रेटिंग मिल जाती है। IPX5 का रेटिंग आपको देखने को मिलता है Realme Buds Q2 में। वहीं पे आपको noise में IPX4 की रेटिंग देखने को मिल जाती है। रियलमी में और एक एक्स्ट्रा फीचर आपको देखने को मिलता है जो कि है रियलमी लिंक ऐप, जो कि एक काफी तगड़ा ऐप है और मुझे जो है काफी ज्यादा बढ़िया लगता है कस्टमाइजेशन के मामले में। अब बात कर लेते हैं बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की। तो गाइज यहाँ पे जो है केस में आपको रियलमी में 400 mAh की बैटरी मिलती है और आपको यहाँ पे बड्स में 40 mAh की बैटरी मिलती है। वहीं पे noise में जो है आपको 400 mAh की बैटरी केस में मिलती है और बड्स का बैटरी mAh नहीं पता क्योंकि इन्होंने यहाँ पे इन्फॉर्म नहीं करा है। तो ओवरऑल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दोनों का भी बैटरी जो है, बैटरी कैपेसिटी जो है वो यहाँ पे सेम है, बट यहाँ पे जो है रियलमी आपका विदाउट ANC 25 घंटा आराम से चल जाता है, आराम से एक दिन और और दो तीन घंटा ज़्यादा चल जाता है अगर आप यहाँ पे एएनसी को ऑफ रखते हैं तो। बट अगर आप एएनसी को चालू कर लेते हैं तो यहाँ पे ये सिर्फ 12 से 13 घंटा मैक्स टू मैक्स, अगर आप इसे थोड़ा सा और वॉल्यूम कम कर देते हैं तो ये जो है मैक्स टू मैक्स 15 घंटे चल पाता है। वहीं पे जो noise है, noise ने क्लेम किया है कि 20 घंटे का बैटरी बैकअप आपको मिलेगा। अगर आप इसमें एएनसी को ऑफ करके रखते हैं तब जाकर के आपको यहाँ पे 20 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। बट अगर आप इसमें एएनसी को ऑन करके रखते हैं तो अब आपको जो है इसमें 15 या फिर 14 घंटे का ही बैटरी बैकअप मिलेगा, उससे भी थोड़ा सा कम मिलता है कभी कभार। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रियलमी जो है थोड़ा सा ज़्यादा आगे निकल जाता है बैटरी बैकअप के मामले में। वहीं पे चार्जिंग की बात करूँ तो यहाँ पे आपको दोनों में ही टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया तरीके से चार्जिंग वगैरह कर देता है। दोनों में ही आपको कोई भी तरीके का फास्ट चार्जिंग नहीं दिया गया है। वहीं पे जो है दोस्तों दोनों को भी फुल चार्ज करने में एक से दो घंटे का टाइम लग जाता है। तो ओवरऑल यही था मेरा यहाँ पे कंपैरिजन। अगर आपको ये कंपैरिजन पसंद आया तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए वीडियो को। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं कहना चाहूँ कि कौन सा ईयरबड्स आपको बाय करना चाहिए, तो अगर आपका बजट यहाँ पे 2300 या फिर 2500 तक है तो आपको मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि रियलमी का बड्स Q2 bye कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पे गेमिंग के लिए कोई tws चाहिए तो यहाँ पे आप रियलमी की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है गेमिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से हो जाती है। वहीं पे दोस्तों अगर आपको सिर्फ गाने सुनने के लिए चाहिए, सिर्फ मूवीज़ वगैरह देखने हैं, सिर्फ गाने सुनने हैं, तो आपको यहाँ पे noise के ईयरबड्स के साथ जाने चाहिए, क्योंकि इसमें जो है गेमिंग मोड नहीं है, तो ये गेमर्स लोगों के लिए नहीं है। ये बिल्कुल जो है एकदम गाने सुनने वालों के लिए और मूवीज़ देखते हैं जिन लोग, उन लोग के लिए यहाँ पे noise ने बनाया है। तो ये रहा यहाँ पे मेरा कंपैरिजन। अगर आपको ये दोनों का भी प्राइसिंग चेक करना है, अगर आप इन दोनों में से किसी में भी इंटरेस्टेड है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।